नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा कि हमारे देश के अंदर एक इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर खोला जा रहा है। अब ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर कहां पर खोला जा रहा है? पहली बार देश के अंदर ये खोला जाएगा GIFT City के अंदर। I am sure आपको याद होगा GIFT City, ये मिलेगा आपको गुजरात के अंदर। तो इसकी लोकेशन पहले हम देख लेते हैं। गुजरात में ध्यान रखिएगा जो GIFT City है वो आपका अहमदाबाद में नहीं है, ये है गांधीनगर के अंदर। गुजरात की कैपिटल अहमदाबाद नहीं है, उसी के जस्ट पास ये जो जगह है गांधीनगर, यहां पर मिलेगा। और ये पर्टिकुलर जो आप एरिया देख रहे हो गांधीनगर के अंदर, इसी को कहते हैं GIFT City. अब GIFT City के अंदर क्या खोला जा रहा है? इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर। तो आपके मन में सवाल आएगा कि ये इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर क्या होता है? तो देखिए क्या होता है, कई बार की जो फॉरेन की कंपनीज हैं वो हमारे देश में आकर कुछ बिजनेस करना चाहती हैं, कुछ काम करना चाहती हैं, लेकिन उनके पास प्रॉपर सुविधा नहीं होती है। तो आप एक तरह से ये कह सकते हैं कि ये एक वन स्टॉप सोल्यूशन होगा बाहर की कंपनीज के लिए भी एंड इनफैक्ट हमारे देश के कंपनियों के लिए भी जो बाहर निवेश करना चाहते हैं। तो एक तरह से फाइनेंस से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं, आपको कहीं कंपनी खोलनी है, पैसा ट्रांसफर कराना हो, कुछ भी करना हो, ये एक जगह पर आप यहां से कर सकते हो। इसी को कहा जाता है इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर। अब अगर आप देखेंगे पूरे विश्व के अंदर तो आपको जो इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर है जैसे न्यूयॉर्क के अंदर मिलेगा इंटरनेशनल लेवल का, इसके अलावा यूके के अंदर जो लंदन है वो भी इंटरनेशनल फाइनेंशियल सेंटर है। लेकिन लंदन से अगर आप देखेंगे इस पूरे बीच के अंदर तो यहां पर नेक्स्ट है सिंगापुर में। तो सिंगापुर से और लंदन के बीच में इंटरनेशनल लेवल का फाइनेंशियल सेंटर नहीं है। हां, दुबई के अंदर है, लेकिन वो आपका रीजनल लेवल पर है। तो यहां पर कोशिश की जा रही है कि अगर हम अपने देश के अंदर भी इस तरह के फाइनेंशियल सेंटर खोल सकते हैं ताकि फाइनेंस रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं वो हम दे सकें, तो ये हमारे देश के लिए बहुत ज्यादा अच्छा हो सकता है। बहुत सारा जो फॉरेन रिजर्व है वो भी आ सकता है। तो इसी पर्टिकुलर GIFT City के अंदर एक और इनिशिएटिव लिया जा रहा है, इसको बोला जा रहा है कि maritime cluster, जो कि आएगा GIFT City में। तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ये maritime cluster क्या है, क्योंकि अगर आपने अभी मैप में देखा होगा तो GIFT City के आसपास आपको कहीं पर भी समुद्र का तट नहीं दिख रहा होगा, कोस्टल पे नहीं है ये आपका। लेकिन उसके बाद भी यहां पर हम maritime cluster बनाने जा रहे हैं। तो ये बेसिकली है क्या, किस तरह से हेल्प करेगा, इसका मतलब क्या होता है, सब कुछ मैं आपको बताने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि maritime cluster का मतलब क्या होता है। तो देखिए बहुत ही सिंपल है, cluster मतलब क्या होता है कि एक जगह आपको सभी कुछ मिल जाए। तो यहां पर इसका मतलब यह हुआ कि maritime से रिलेटेड जितनी भी चीजें हैं वो आपको एक ही जगह पर मिल जाए। मतलब कि अगर आपको अपने गुड्स को ट्रांसफर करना है, मतलब कि आपको जो कांडला पोर्ट है वहां से अगर आपको अपना गुड्स भेजना है न्यूयॉर्क में, कहीं पर भी, तो आप क्या करते हो, आप किसी से कांटेक्ट करते हो, तो आप इस cluster के अंदर, GIFT City के अंदर कांटेक्ट करेंगे और आपके सामान को आराम से पहुंचा दिया जाएगा। बेसिकली एक तरह से सर्विसेज ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं, बिजनेस सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। किस चीज से रिलेटेड?
maritime से रिलेटेड। तो क्या होता है कि पूरे विश्व में अगर आप देखोगे तो ये बहुत ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। भारत के अंदर ये एक नया कॉन्सेप्ट है, क्योंकि भारत के अंदर आपको इस तरह के maritime cluster देखने को नहीं मिलेंगे और GIFT City के अंदर ये पहला होने वाला है maritime cluster भारत का। अगर आप देखेंगे पूरे विश्व में तो जो रॉटरडैम है जो कि नेदरलैंड के अंदर आपको मिलेगा, सिंगापुर हो गया, हांगकांग, नॉर्वे के अंदर जो ओस्लो है, शंघाई है, लंदन है, हर जगह आपको maritime cluster देखने को मिलेगा जहां पर maritime से रिलेटेड सर्विसेज दी जाती हैं। लेकिन भारत के अंदर अभी तक ये नहीं था। तो यहां पर GIFT City के अंदर ये कौन इसको बना रहा है, तो इसको बनाया जाएगा जो नोडल एजेंसी होगी जो सब कुछ देखेगी, वो उसका नाम है gujarat maritime board और इनकी एक सब्सिडरी है जिसको बोला जाता है Gujarat ports infrastructure and development company. वो इस पर्टिकुलर maritime cluster को बनाने वाली है कहां पर, GIFT City के अंदर। अब इसके अंदर क्या-क्या चीजें होंगी इस cluster के अंदर? सबसे पहले देखा जाएगा कि यहां पर जो, अ, गुजरात बेस्ड शिपिंग लाइंस हो गई, जो फ्रेट फॉरवर्डर्स होते हैं, शिपिंग एजेंट्स हो गए, बंकर सप्लायर्स हो गए, मतलब कि शिपिंग से रिलेटेड जो स्टार्टिंग की चीजें होती हैं, मूलभूत चीजें, वो इस पर्टिकुलर cluster के अंदर सबसे पहले लाने की कोशिश की जाएगी। फिर सेकेंड स्टेज में यह बोला गया है कि जो इंडियन शिप ओनर्स हैं, शिप ऑपरेटर्स हैं, इंडियन चार्टरर्स हैं। देखिए चार्टरर्स क्या होता है बेसिकली, अ, अगर आपको अपना कोई कंपनी रजिस्टर कराना है, इनकॉर्पोरेशन कराना है, तो का-, जो कागजात वगैरह से रिलेटेड चीजें होती हैं वो इनके द्वारा देखा जाता है। तो इस तरह की जो कंपनीज हैं भारत की, तो अभी तक अगर आप देखेंगे तो ये स्टैब्लिश की गई है मुंबई के अंदर, चेन्नई के अंदर, दिल्ली के अंदर, लेकिन गुजरात में ये नहीं है। तो इन सबको बोला जाएगा कि आप गुजरात के अंदर GIFT City में आइए, ये जो maritime cluster हम बना रहे हैं वहां पर भी आप अपने ऑफिसेस को डालिए। और थर्ड स्टेज में यह किया जाएगा कि जो ग्लोबल प्लेयर्स हैं उनको इस maritime cluster में लाने की कोशिश की जाएगी। तो I hope कि अब आपको समझ में आ गया होगा कि maritime cluster का सिंपल अर्थ है कि maritime से रिलेटेड जितने भी सर्विसेज हैं आपको एक जगह पर मिल सके, आसानी से काम हो सके, यही होता है maritime cluster और इसको बनाया जाएगा। अब यहां पर क्वेश्चन है कि गुजरात में इसकी क्या जरूरत है, why there is a need for it. अब यहां पर सबसे पहली चीज ये बोली जा रही है कि अभी तक क्या हुआ है कि जो इंडियन कंपनीज हैं और जो फॉरेन कंपनीज हैं जो कि सर्विसेज ले सकती थी भारत से भी, वो क्या करती हैं, भारत में स्टैब्लिश नहीं करती हैं, वो फॉरेन लोकेशंस पर चली जाती हैं। आप देखोगे स्विट्जरलैंड का एग्जांपल, लग्जमबर्ग हो गया, ये सब लैंड लॉक्ड कंट्रीज हैं, उसके बावजूद भी ये छोटे-छोटे देश होने के बावजूद भी ये बड़े-बड़े इस तरह की maritime clusters हैं, वहां पर सर्विसेज दी जाती हैं, लेकिन भारत के अंदर ये सब चीजें अवेलेबल नहीं है। तो एक रीजन होना चाहिए क्यों नहीं अवेलेबल है, हम काफी आसानी से इन सभी चीजों को कर सकते हो। तो गुजरात के अंदर भी इनफैक्ट अगर आप देखोगे तो 40% जो देश के कार्गो की हैंडलिंग की जाती है वो गुजरात पोर्ट से की जाती है, लेकिन वहां पर पूरा एंटायर वैल्यू चेन नहीं मिलेगा। कहने का मतलब है कि वहां पर सर्विसेज तो हैं, गुड्स को आप ले जा सकते हो, भेज सकते हो, लेकिन आपको वहां पर सर्विस चाहिए तो इसके लिए आपको कॉन्टैक्ट करना पड़ता है। कई सारे वैल्यू चेन्स होते हैं maritime से रिलेटेड, वो सारे सर्विसेज अवेलेबल नहीं है देश के अंदर। तो यहां पर अगर आप देखोगे, फॉर एग्जांपल मैं आपको बताऊं, अडानी ग्रुप, अडानी ग्रुप का सारा काम जो है वो गुजरात से होता है, गुजरात के पोर्ट से होता है, लेकिन उनका जो चार्टरिंग का नीड्स है, जो कागजात से रिलेटेड जितने भी नीड्स होते हैं वो भारत से नहीं कराते हैं, वो कहां से कराते हैं, दुबई से कराते हैं। वैसे ही अगर आप देखिए जो आदित्य बिरला ग्रुप हो गया, टाटा ग्रुप हो गया, ये जो सर्विसेज लेते हैं दुबई से लेते हैं, सिंगापुर से लेते हैं। तो भारत में इस तरह की फैसिलिटी ही नहीं अवेलेबल है, तो कहां से ये लोग करेंगे। तो इसके लिए जो maritime cluster है वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हमारे देश में भी आए। तो यहां पर cluster के अलावा और क्या-क्या चीजें होंगी इसके अंदर, सर्विसेज के अलावा और क्या चीजें होंगी, तो यहां पर बताया गया है कि गुजरात maritime यूनिवर्सिटी के थ्रू यहां पर एक ऑल्टरनेटिव डिस्प्यूट रेजोल्यूशन भी खोला जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, अगर बिजनेसेस हो रहे हैं तो डिस्प्यूट्स भी आएंगे, प्रॉब्लम्स भी आएंगी, तो प्रॉब्लम्स आएंगी उनको सुलझाने के लिए क्या बार-बार इंडियन कोर्ट जाना पड़ेगा? अगर भारत के कोर्ट में अगर जाने लग गए तब तो बहुत लंबा समय लग जाएगा। इसके लिए इंटरनेशनल लेवल का आर्बिट्रेशन और मेडिटेशन, मेडिएशन जो मैकेनिज्म है वो करने की कोशिश की जाएगी। अगर आप देखोगे पूरे विश्व भर में आपको कई सारे मिलेंगे, जैसे कि यूएई के अंदर एमिरेट्स maritime आर्बिट्रेशन सेंटर हो गया, दुबई maritime cluster हो गया, चाइना maritime आर्बिट्रेशन कमीशन हो गया। इस तर्ज पर ये वाला आर्बिट्रेशन सेंटर भी वो खोला जाएगा GIFT City के अंदर ही, ताकि डिस्प्यूट्स को भी सुलझाया जा सके। इसके अलावा एक और चीज बोला गया है कि जो ऑफिस है डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंग का, उसको भी GIFT City के अंदर लाया जाएगा। अब यहां पर एक क्वेश्चन आता है कि ये प्रोजेक्ट कब तक लागू हो जाएगा, करंट स्टेटस क्या है। देखिए हमारे देश में जैसा कि हमेशा से होता है कि बहुत पहले से आइडिया होता है, लेकिन करते करते 15-20 साल तो लग ही जाते हैं। तो 2007 में आप देख सकते हो पहली बार ये आइडिया को लाया गया था, कॉन्सेप्चुलाइज किया गया था, लेकिन फाइनली जाकर in principle approval Gujarat government के द्वारा दिया जाता है 2015 में। और यहां पर एक हाई लेवल कमेटी भी बनाई गई थी इसको स्टार्ट करने के लिए। और यहां पर बहुत सारे प्लेयर्स ने जो एक हैं उन्होंने इंटरेस्ट दिखाया है कि हम बनाना चाहते हैं इस तरह का cluster, जैसे एपी मॉलर मर्क्स हो गया, इस तरह के कई सारे पार्टीज हैं जिन्होंने इंटरेस्ट दिखाया है। और ये करीब 8000 स्क्वायर फीट में GIFT City के अंदर ये पूरा cluster बनाया जाएगा। तो अभी के हिसाब से क्या है कि ये जो मैंने आपको बताया जो कंपनी है जो इसको बना रही है जीपीआईडीसीएल, वो अभी काम कर रही है गांधीनगर के सागर भवन से, सिक्स्थ फ्लोर से। तो अब ऐसा बोला जा रहा है ऑफिशियल्स के द्वारा कि दिसंबर एंड तक इनके जो ऑफिसेज हैं वो GIFT City के अंदर आ जाएंगे और बहुत जल्दी इसको स्टार्ट भी कर दिया जाएगा। तो ज़्यादा टाइम बचा नहीं है इसको स्टार्ट करने में, बहुत ही जल्दी ये स्टार्ट हो जाएंगे, लेकिन देखना होगा और इंप्लीमेंटेशन कैसे अच्छे से होता है, क्या और भी ज़्यादा समय लगता है कि नहीं लगता है। तो एक अच्छी बात है कि maritime cluster जैसे बड़ी चीज़ें हमारे देश के अंदर लाए जा रहे हैं ताकि जो बिजनेसेस भारत से बाहर चले गए थे वो वापस भारत के अंदर आ सकें। जाने से पहले मैं आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं रिगार्डिंग maritime इंडिया विजन 2030। क्या आपने इसके बारे में सुना भी है कभी, maritime इंडिया विजन 2030? तो यहां पर आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, इसका आंसर आप मुझे कमेंट में बताइए। मैं इसका जो राइट आंसर है अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो, स्टोरीज में आप नहीं कर सकते तो टेलीग्राम से भी राइट आंसर और एक्सप्लेनेशन दोनों आप ले सकते हो। ध्यान से इस पर्टिकुलर आईडी को टाइप करना, आपको मेरा जो टेलीग्राम चैनल है सही वाला वो मिल जाएगा। और मैं कई सारे एमसीक्यूज डालता रहता हूं यहां पर स्टोरीज के फॉर्म में, आप यहां पर प्ले कर सकते हैं। अगर आप उनसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप StudyIQ ऐप पर जा सकते हो। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.